Hello dear friends, welcome to our channel exam zone academy. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं SSC Cgl जो 3 मार्च 2020 को पेपर हुआ है, ठीक है, उसी का आज पहला पेपर सॉल्व करने वाले हैं। जैसा मैंने वादा किया था आप सभी लोगों से कि SSC chsl 2019 का जो 20 में पेपर हुई वो कंप्लीट हो जाए, उनका एनालिसिस हो जाएगा, उसके बाद में cgl, ठीक है, और उसके बाद में 2018 के जो 19 में पेपर हुए थे chsl स्टार्ट करेंगे, और उसके बाद में फिर क्या cgl 2018 के पेपर, ठीक है। इसी तरह सारे क्या हो जाएंगे। अभी देखा होगा एनटीपीसी में जो एग्जाम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो आपके cgl और chsl जो हैं, जो क्वेश्चन इसमें पूछे गए वही क्वेश्चन उसमें सबसे ज़्यादा रिपीटेड है, ठीक है। जैसे महारत्न कंपनियां थी, खेल थे, जैसे उससे ये किस स्पोर्ट्स से संबंधित है, जैसे ये पूछा गया था कौन सा ये नृत्य किस स्टेट का है, ये सारे क्वेश्चंस उसी से संबंधित जैसे इसमें है उसी प्रकार से उसमें भी पूछे जा रहे हैं। तो चलो स्टार्ट करता हूँ आज का पहला क्वेश्चन जो है, उस मीडिया कंपनी का नाम बताइए जिसने 21वीं सदी में लोमड़ी के दिग्गज स्टूडियो को खरीदा है। वाइकॉन ने खरीदा है, वाईकॉम ने खरीदा है, टाइम वार्नर ने, सोनी ने, डिज्नी ने। तो इसको जो खरीदा है तो किसने खरीदा है? डिज्नी ने खरीदा। किसने खरीदा? डिज्नी ने खरीदा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 4 क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Name the media company that purchased the legendary studio of 21st century Fox. Viacom, Time Warner, Sony, Disney. तो किसने खरीदा था? डिज्नी ने खरीदा था। ऑप्शन नंबर 4 क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न पूछा गया है, वयोवृद्ध स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी सावित्रीबाई फुले की जय हो भारत के निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है? राजस्थान है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, ओडिशा है। तो ये समाज सुधारक जो थी सावित्रीबाई ज्योतिबा फुले जो थी, ये तो ये किस राज्य से संबंधित है? किस राज्य से संबंधित है? तो ये महाराष्ट्र से संबंधित थी। कहाँ से? महाराष्ट्र से संबंधित थी, ठीक है। ये ज्योतिबा फुले जो थे उनकी पत्नी थी। सावित्रीबाई फुले जो थी वो ज्योतिबा बाई फुले की पत्नी थी, ज्योतिबा बाई फुले की पत्नी थी, ठीक है। ज्योतिबा बाई फुले की पत्नी थी सावित्रीबाई फुले। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने और सावित्रीबाई फुले, जब ज्योतिबा बाई फुले जो थे उन्होंने सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी, सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? और ये महाराष्ट्र के थे। तो इन्होंने सावित्रीबाई फुले ने क्या किया था कि जब वहां पर हैजा रोग जब आया था तो उनको बचाने के लिए तो बचाने के लिए बच्चों को अपनी पीठ पर लाद लाद करके उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह भेजा था, जिसके कारण क्या हुआ कि वो तो बच्चे तो बच गए, लेकिन ये क्या हुई, ये खुद रोगग्रस्त हो गई, रोगग्रस्त हो गई और इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए थे। तभी से क्या होता है कि ये वहाँ पर ये इनको क्या किया जाता है, सावित्री बाई फुले वहाँ पे ये मनाया भी जाता, उत्सव भी मनाया जाता और उनके ज्योतिबा फुले इनके नाम पे भी सम्मान भी दिया जाता है। ठीक है, तो veteran freedom fighter, social reform and the feminist Savitribai Phule hailed from which of the following state of India? तो ये महाराष्ट्र की है। कहाँ की है? महाराष्ट्र की है। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है, भारत में रेपो दर और रिवर्स रेपो दर इनमें से कौन सी संस्था तय करती है? वित्त मंत्रालय तय करता है कि भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक तय करते हैं कि भारतीय स्टेट बैंक और कि भारतीय रिजर्व बैंक। तो देखो, सरकारी बैंक, सार्वजनिक क्षेत्र की जो सबसे बड़ी बैंक है वो कौन है? भारतीय स्टेट बैंक है। कौन सी है? भारतीय स्टेट बैंक है। और इसके जो इसके जो दिनेश कुमार खारा क्या है, इस समय मौजूदा में दिनेश कुमार खारा जो है इसके क्या है, इसके सीईओ हैं, जबकि इससे पहले रजनीश कुमार थे। कैग कौन है? राजेश राजीव महर्षि जो हैं वो आपके कैग हैं, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं, जबकि मित्र वित्त मंत्रालय में वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमण है। आरबीआई के जो इस समय गवर्नर है वो शशिकांत दास हैं। कौन है? शशिकांत दास हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? फोर। रिवर्स रेपो दर और रेपो दर और रेपो दर जो होती है वो आपकी कौन? आरबीआई जारी करती है। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में रेपो दर क्या होता है? रेपो दर वो दर होती है जिसपे क्या होता है, बैंक खुद बैंक खुद क्या होता है, बैंक को ये कर्जा देता है। क्या करता है? बैंक को खुद कर्जा जो देता है उसे रेपो दर कहते हैं। क्या कहते हैं? रेपो दर कहते हैं। जिस दर पे ये बैंक को कर्जा आरबीआई देता उसे रेपो दर कहते हैं। और जबकि रिवर्स रेपो दर क्या होता है, अगर बैंकों के पास खर्च, अगर बैंकों के पास जैसे पैसा ज्यादा हो गया तो वो कहाँ रखेंगी, वो अपना किसके पास रखती हैं? जब वो अपना बैंक के पास रखती हैं तो उसे क्या कहते हैं? रिवर्स रेपो दर कहते हैं। क्या कहते हैं? रिवर्स रेपो दर कहते हैं। ठीक है, which of these institutions fixes the repo rate and the reverse repo rate in India? तो वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कौन सी? Reserve Bank of India. Option number four क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है, लगभग 600 वर्षों तक त्याग करने के बाद सांची की खोज किस वर्ष हुई थी? सांची के जो स्तूप की खोज कब हुई थी? तो इसकी खोज कब हुई थी? 1818 में, 1816 में कि 1814 में कि 1820 में? तो जो सांची का स्तूप है इसकी जो खोज हुई थी ये हुई थी 1818 में। कब हुई थी? 1818 में हुई थी। ऑप्शन नंबर सेकेंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है। In which year Sanchi was the discovered discovered after being abandonment abandoned क्या होता है? Abandoned for nearly six six hundred years. तो ये खोजा गया था, कब खोजा गया था? 1818 में, 1818 में। तो option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया था, 5 फरवरी 2020 तक श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन थे? मैत्रीपाला सिरिसेना थे, गोटबाया राजपक्षे थे कि डीएम जयकतरने थे, चंद्रिका कुमार तुंगा थे। तो फरवरी 2020 तक क्या अभी वर्तमान में जो वो श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं वो गोटबाया राजपक्षे हैं, जबकि महिंद्रा राजपक्षे जो हैं यहाँ के हैं क्या है? प्रधानमंत्री हैं, जबकि गोटबाया राजपक्षे जो हैं वो राष्ट्रपति हैं। बड़े भाई राष्ट्रपति हैं, छोटे भाई क्या है? मुख्यमंत्री हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। As of February 2020 who is the president of Sri Lanka? तो कौन से हैं? वो गोटबाया राजपक्षे हैं। कौन है? गोटबाया राजपक्षे हैं, जबकि यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं महिंद्रा राजपक्षे हैं। Option number second right answer हो जाएगी। और जबकि श्रीलंका की जो कैपिटल है वो राजवर्धनमपुर कोट्टे है। कौन है? राजवर्धनमपुर कोट्टे जो है यहाँ की राजधानी है। ठीक है, उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सुरक्षा सहायता शाखा है, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका जो मुख्यालय है वो आपका कहाँ है? वो रोम में है। कहाँ है? रोम में है। कहाँ है? रोम में है। जबकि पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय है। किसका है? यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। ठीक है, और जबकि आपका फीफा का कहाँ है? फीफा का जो है ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। ठीक है, और न्यूयॉर्क में किसका है? न्यूयॉर्क में जानते हो न्यूयॉर्क में किसका किसका है। ठीक है, तो इसका रोम में है। कहाँ है? रोम में है। रोम इटली की राजधानी रोम में इसका मुख्यालय है एफ ए ओ ए को। और इसको 2020 का शांति का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है। जबकि न्यूयॉर्क का जो मुख्यालय है वो क्या है? न्यूयॉर्क जो है वो कहाँ, किसका शहर है? ये अमेरिका का शहर है। ठीक है, ये अमेरिका का शहर है।
The World Food Programme WFP is the food assistance branch of the United Nations, where is the headquarters. तो हेडक्वार्टर इसका क्या है? रोम है। क्या है? रोम है। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। जबकि यूनेस्को का क्या है? पेरिस है। जबकि न्यूयॉर्क का हम्म, उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, मानव कान में कौन सी हड्डी नहीं होती? इनकम नहीं होती, स्टेप्स नहीं होती, फेमूर नहीं होती, मालेलस नहीं होती है। तो मानव जो कान में होती है वो कौन सी हड्डी नहीं होती? वो फीमर जो होती है, फीमर जो होती है वो आपके कान की हड्डी नहीं होती, वो जांघ की हड्डी होती है। ठीक है, तो which of the which of these bones is not a part of the human ear. तो कौन सी नहीं होती? फीमर नहीं होती। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? निम्नलिखित राज्यों में बताइए। हरियाणा के, ओडिशा के, छत्तीसगढ़ के कि झारखंड के? तो भूपेश जो बघेल थे वो कहाँ के मुख्यमंत्री थे? भूपेश बघेल कहाँ के मुख्यमंत्री थे? तो भूपेश बघेल जो थे वो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं। जबकि ओडिशा की बात करोगे यहाँ के नवीन पटनायक हैं। जबकि हरियाणा की बात करोगे मनोहर लाल खट्टर हैं। जबकि झारखंड की बात करोगे झारखंड के हेमंत सोरेन हैं। कौन से हैं? हेमंत सोरेन हैं। ठीक है, हेमंत सोरेन हैं। और अनुसुईया उइके, भूपेश बघेल और अनुसुईया उइके जो हैं यहाँ के छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल हैं, अनुसुईया उइके जो हैं यहाँ के राज्यपाल हैं। जबकि मनोहर लाल खट्टर जो हैं और यहाँ के कौन से हैं? हाँ, मनोहर लाल खट्टर और आचार्य देवव्रत जो हैं, नहीं आचार्य देवव्रत तो गुजरात के हैं। ठीक है, तो मनोहर लाल खट्टर जो हैं यहाँ के ए, भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ के हैं और अनुसुईया उइके हैं। ठीक है, उसके बाद में अगला प्रश्न जो है, as on January 2020 Shri Bhupesh Baghel is the chief minister of which following state. तो वो कहाँ के हैं? छत्तीसगढ़ के हैं, छत्तीसगढ़ के हैं। Option number third right answer हो जाएगा। यहाँ के गवर्नर जो हैं वो अनुसुईया उइके हैं। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अराकू घाटी एक पर्यटन स्थल है, दक्षिण भारत के किस शहर में स्थित है? मदुरै में, कोच्चि में, विशाखापट्टनम में, मैंगलोर में। तो अराकू घाटी, अराकू घाटी जो एक पर्यटन स्थल है ये आपका कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है आपका विशाखापट्टनम में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? विशाखापट्टनम में पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। मदुरै जो है वो क्षिप्रा नदी के किनारे है, क्षिप्रा नदी के किनारे मदुरै है। जबकि कोच्चि जो है ये केरल का, केरल का, ठीक है, महत्वपूर्ण बंदरगाह है, जबकि मैंगलोर भी कर्नाटक का ही एक बंदरगाह और शहर भी है। विशाखापट्टनम भी आंध्र प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण शहर है और ये अराकू घाटी जो है विशाखापट्टनम में पड़ती है। उसके बाद में the Araku Valley a tourism resort is a located near which of these cities of South India. तो ये कहाँ का है? विशाखापट्टनम का। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, जीएसटी की एक समान दर क्या है जिसे जीएसटी लॉटरी पुरस्कार के लिए निर्धारित किया गया है? तो 18% है, 32% है, 28% है कि 10% है? तो जीएसटी की जो लॉटरी पे जो निर्धारित एक समान जो जीएसटी है वो उसकी जो दर है वो कितनी है? तो वो जीएसटी की जो दर है वो 28% है। कितनी है? 28%। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। वैसे जीरो, पाँच, बारह, अट्ठारह जो अट्ठाईस जो है वो जीएसटी की दर है। ठीक है, उसके बाद what is the uniform GST rate that has been fixed up for lottery prizes by the GST council? तो वो 28%। कितनी? 28%। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला जो प्रश्न पूछा गया है, चार मैचों में दोहरा शतक बनाने वाले पहले और वर्तमान एकमात्र बल्लेबाज कौन से हैं? विराट कोहली हैं, रोहित शर्मा हैं, एडी विलियर्स हैं, ब्रायन लारा हैं। तो कौन है ये? विराट कोहली है। विराट कोहली जो है वो लगातार सीरीज में क्या किए हैं कि चार दोहरे शतक बनाए थे, तो ये ऐसे एकमात्र बल्लेबाज हैं। Who is the first and the currently the only batsman to score double hundred in four consecutive test series? तो वो कौन से हैं? विराट कोहली हैं। कौन है? विराट कोहली हैं। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या होता है? पोटास होता है, सिल्वर, क्विक सिल्वर होता है, इस एप्सोम होता है, सूखी बर्फ होता है। तो कार्बन डाई जो ठोस कार्बन डाई होती है उसे क्या कहते हैं? उसे सूखी बर्फ कहते हैं। क्या कहते हैं? सूखी बर्फ कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। What is the more common name for solid carbon dioxide? तो उसे ड्राई आइस कहते हैं। क्या कहते हैं? ड्राई आइस कहते हैं। Option number four right answer. उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न पूछा गया है, प्राचीन शहर हम्पी के खंडहर विजयनगर की राजधानी किस शहर में स्थित है? वर्तमान भारतीय राज्य कौन है? कर्नाटक, बिहार, तेलंगाना, हरियाणा। तो ये जो हम्पी जो है, ये खंडहर ये किस राज्य में पड़ता है? हम्पी का जो खंडहर है ये आप जानते हो कर्नाटक में पड़ता है। कर्नाटक में श्रवणबेलगोला भी पड़ता है। तो option number one right answer हो जाएगा। The ruin of the ancient city of Hampi, capital of Vijay Vijayanagar Vijayanagar is located in which present day in Indian state? तो वो कर्नाटका में। कहाँ? कर्नाटका में। ऑप्शन नंबर वन राइट आंसर। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, कोलाथू कोलाथू नाडु और जब वल्लुनाद और थैकुक थैकुक कूर जो प्राचीन छोटे समय के राज्य थे, ये भारत का कौन सा राज्य है? केरल है, गुजरात है, बिहार है, कर्नाटक है। तो ये किसके राज्य थे? ये किसके राज्य थे? तो ये आपके केरल के राज्य पड़ते हैं। किसके केरल में राज्य थे? ये कोला कोलाथुनाडु जो था और बल्लूनाद और थेककुमकूर जो था ये केरल के राज्य थे। Option number one right answer हो जाएगा। ठीक है, तो कोलाथुनाड और वल्लुनाड एवं द केथेकुकुनूर जो था were ancient small time in the kingdoms in which state of India? तो वो केरला के थे। कहाँ के थे? केरला के थे। Option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, लाल कर्मियों में नामक एक संरचना होती है जो उनके भोजन को पीसने में उनकी मदद करती है। ये किस में? आंत में होती है, फसल में होती है, एसोफैगस में होती, जिगर में होती, गिजर में होती है। तो ये किस में होती है लाल कर्मियों वाली? तो ये आपकी होती गिजर में होती। किस में होती? गिजर में होती। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगी। जो लाल कर्मियों वाली नामक एक संरचना होती है जो भोजन पीसने में मदद करती है, ये गिजर में होती है। ठीक है, तो red worms has red worms have a structure named which helps them in grinding grinding their foods. तो इंटेस्टाइन में होती, क्रॉप में होती, इसोफेगस में होती, गिजार्ड में होती। तो ये किस में होती? ये गिजार्ड में होती। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, सर टॉमस रो जो है इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम से के नाम का एक आधिकारिक पत्र लेकर ये राजदूत के रूप में किस मुगल बादशाह के दरबार में आया था? तो ये जहांगीर के, औरंगजेब के, अकबर के कि शाहजहां के दरबार में आया था। तो ये जो टॉमस रो था, ये टॉमस रो जो था, ये जहांगीर के दरबार में आया था। किसके? जहांगीर के दरबार में आया था। और इसी के बाद में टॉमस रो के बाद में कैप्टन हॉकिंस भी जो आता है, ये भी किसके दरबार में? ये भी जहांगीर के दरबार में आता है। पहला जो ब्रिटिश जो था वो टॉमस रो था, जो आया था ये जहांगीर के दरबार में आया था।
ठीक है, कैप्टन हॉकिंस इससे पहले भी आता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। Sir Thomas Roe come came as an official ambassador from King James प्रथम of England to which Mughal emperor's court. तो आया था ये जहांगीर के समय पे। किसके? जहांगीर के समय पे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया जाएगा, निम्न में से कौन सा शब्द जो होता है घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययन को संदर्भित करता है? सिनोलॉजी, क्रोनियोलॉजी, कार्पोलॉजी और चर्मपत्र जिसे क्रिमिस्टोलॉजी कहते हैं। तो ये कौन सा होता है? सिनोलॉजी होता है, क्रोनियोलॉजी होता है। तो ये जो होता है ये आपका कौन सा होता है? ये आपका जो होता है ये सिनोलॉजी होता है। कौन सा होता है? सिनोलॉजी जो होता है ये घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक नाम के अध्ययन से संदर्भित है। ठीक है, तो which of these words refer to the scientific study of the domestic dogs, तो उन्हें साइनोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, विपुल भारतीय चित्रकार मकबूल फिदा हुसैन ने मुख्य रूप से इनमें से किसका उपयोग किया है? जानवरों ने जो अपने चित्रों में जीवंत और मुक्त आत्मा का चित्रण किया, बाघ का किया, घोड़े का किया, हाथी का किया, गाय का किया। तो इसमें किसका चित्रण उन्होंने किया है? किसका चित्रण किया है उन्होंने? घोड़े का चित्रण किया। किसका किया? घोड़े का चित्रण किया। ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि विपुल भारती जो है वो चित्रकार किए हैं, चित्रकारी जो किए हैं, तो इसमें वो घोड़े के, तो किसका किया? घोड़े के किए। उसके बाद में prolific, prolific Indian painter Maqbool, Maqbool Fida Hussain प्रियोडी, प्रेडी, predominantly, predominantly used which of these animals to depict a lively, a lively and free spirit in this, in his paintings. तो उसमें हॉर्सेस, किसका? हॉर्सेस का यूज किया। तो option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में जो अगला प्रश्न पूछा गया है, उस भौतिक वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसे न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है और यह 1932 में खोज के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। तो कितनी बार बताया है कि मैंने जेम्स चैडविक को, किसको? जेम्स चैडविक को। Option number four right answer. ये अभी एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया है। एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था, भेल जो है वो कौन सी है? मिनी रत्न है, कौन सी है? तो भेल क्या थी? नवरत्न, महारत्न थी। तो ये भी क्वेश्चन एनटीपीसी में 23 तारीख को पूछा गया सेकंड शिफ्ट में।
Name the physical who is credited with the discovery of the nutrition. This 1932 discovery led to the winning to the Nobel Prize. तो वो कौन से? जेम्स चैडविक थे। कौन थे? जेम्स चैडविक थे। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, सुल्तान कबूस बिन सैद अरब दुनिया का सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला शासक और उसके साथ शांति कूटनीति के लिए प्रतिष्ठा हाल ही में निधन हो गई। वो कहाँ के थे? ओमान के थे, कुवैत के थे, दुबई के थे कि अबू धाबी के थे? तो वो आपके कहाँ थे? कहाँ के थे? वो ओमान के थे। कहाँ के थे? ओमान के थे। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। सुल्तान कुबूस बिन सैद जो थे, Arab world's longest surviving surviving ruler and the best reputation for quiet diplomacy passes away recently. ये कहाँ के थे? ये आपके थे। ये कहाँ के थे? ये आपके ओमान के थे। कहाँ के थे? ये आपके ओमान के थे। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, सलमान रुश्दी ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी? शैतानी छंद, अंधेरे का एक क्षेत्र की आधी रात के बच्चे की सम, शर्म को कहते हैं सेम। तो कौन सी ये पुस्तक नहीं लिखी है? एन इरा डार्कनेस ये किसने लिखी है? तो सलमान रुश्दी की जो पुस्तक है वो एन अंधेरे का एक क्षेत्र जो है वो नहीं है। एन इरा डार्कनेस जो है वो शशि थरूर की है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following books is not written by Salman Rushdie? तो एन इरा डार्कनेस जो है, द स्टैनिक वर्सेस जो है वो भी लिखा है, मिडनाइट्स चिल्ड्रेन लिखा है, सेम भी लिखा है, जबकि एन इरा डार्कनेस जो होती है वो आपकी शशि थरूर की है। तो option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, विंग्स इंडिया 2020 को निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे में आयोजित किया जाएगा? बेगमपेट हवाई अड्डा, वारंगल एयरपोर्ट की राजमुंद्री हवाई अड्डा की विजयवाड़ा हवाई अड्डा। तो ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा आपका बेगमपेट हवाई अड्डा। कहाँ किया जाएगा? बेगमपेट हवाई अड्डा पे किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? वन राइट आंसर हो जाएगा। Wings India 2020 is the scheduled to be held in which of the following airport? तो ये बेगम पोर्ट पे, कहाँ पर? बेगम पोर्ट पे। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, ग्लोबल इन्वेस्टर्स मीट एस्केंट 2020 किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? गुजरात में, महाराष्ट्र में, केरल में कि राजस्थान में? तो ये आयोजित किया जाएगा ये केरल में। कहाँ? केरल में। Option number third right answer हो जाएगा।
In which state was the global investors meets एस्केंट्स 2020 organised? ये कहाँ होगा? ये आपका कहाँ होगा? केरल में होगा। कहाँ होगा? केरल में होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो पूछा गया है, 2019 की ब्रांड फाइनेंस नेशन रैंकिंग में भारत की स्थिति क्या की थी? तीसरी थी, छठी थी, पांचवी थी, सातवीं थी। तो इसकी जो रैंक थी वो कैसी थी? सातवीं थी। कौन थी? सातवीं थी। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। What was the India's position in the brand finance nation ranking of 2019? तो वो आपकी कौन सी रैंक थी? ये आपकी रैंक थी, ये सेवन थी। कौन थी? सेवन थी। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? Right answer. उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन एक कशेरुकी नहीं है? स्तनपायी, मछली, घोंघा, पक्षी। तो कौन सा स्तनपायी नहीं होता? वो घोंघा नहीं होता। कौन सा नहीं होता? घोंघा नहीं होता। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following is not a vertebrate? कौन सा वर्टिब्रेट नहीं होता? वो आपका स्नेल नहीं होता। कौन सा नहीं होता? स्नेल नहीं होता। Option number third right answer. और इसी के साथ में ये आपका एक पेपर कंप्लीट होता है। और मिलता हूं मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में। आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आती तो क्या करना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ठीक है दोस्तों, मिलता हूं बाद में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।